Hello class 6 students, so today we will start with our new exercise that is हमने लास्ट टर्म पे वैसे ख़त्म करी थी एक्सरसाइज 7.3। अब स्टार्ट करेंगे हम नया topic like and unlike fraction 7.4 में। फ्रैक्शन जिनका सेम डिनोमिनेटर होता है स्टूडेंट उसे हम कहते हैं लाइक फ्रैक्शन। जैसे two by eleven, three by eleven, four by eleven, सबका सेम डिनोमिनेटर है इलेवन, तो ये सारे लाइक फ्रैक्शन कहलाएँगे। देखो इन सब में फिफ्टीन कॉमन है तो ये सारे लाइक फ्रैक्शन कहलाएँगे। ये और ये लाइक फ्रैक्शन नहीं कहलाएँगे साथ में, क्योंकि इनमें इलेवन है और इनमें फिफ्टीन है। बस ये सारे एक साथ लाइक हैं और ये सारे एक साथ लाइक फ्रैक्शन है, क्योंकि इन सब में फिफ्टीन है डिनोमिनेटर और इन सब में इलेवन है। नेक्स्ट आता है अनलाइक। अनलाइक फ्रैक्शन होते हैं स्टूडेंट्स जिनका डिनोमिनेटर सेम नहीं होता। इसका फाइव, इसका सेवन, इसका ट्वेल्व, नाइनटीन, सेवनटीन, सिक्सटी फाइव। तो जिन फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर अलग-अलग होता है हम उन्हें कहते हैं अनलाइक फ्रैक्शन। नेक्स्ट आता है हम कंपेयर कैसे करेंगे। देखो जब लाइक फ्रैक्शन होता है तो कंपेयर करना बहुत आसान होता है। डिनोमिनेटर तो सेम हो गया लाइक फ्रैक्शन में। अब हम देखते हैं न्यूमरेटर। जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो फ्रैक्शन बड़ा होता है, मतलब इसमें न्यूमरेटर इससे बड़ा है, फाइव थ्री से बड़ा है, तो ये वाला नंबर इस नंबर से फ्रैक्शन से बड़ा हो गया, ये फ्रैक्शन इस फ्रैक्शन से बड़ा हो गया। अब इसमें देखो डिनोमिनेटर सेम, अब न्यूमरेटर जिसका बड़ा वो फ्रैक्शन बड़ा, तो इसका न्यूमरेटर इससे बड़ा है तो ये फ्रैक्शन बड़ा हो गया। इन दोनों में भी सेम है, तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो फ्रैक्शन बड़ा, तो इसका इससे बड़ा है न्यूमरेटर तो ये बड़ा। ऐसे ही हम इन दोनों में देखेंगे। अब अनलाइक फ्रैक्शन में कैसे देखते हैं? अनलाइक फ्रैक्शन दो तरीके के होते हैं स्टूडेंट्स, जब न्यूमरेटर सेम हो डिनोमिनेटर डिफरेंट हो, जब दोनों ही चीज डिफरेंट हो। ठीक है, तो अब हम पहला देखेंगे अनलाइक में दो तरीके के होते हैं। लाइक में तो एक ही तरीका होता है, अनलाइक में देखेंगे कैसे कैसे। अब न्यूमरेटर सेम है, डिनोमिनेटर देखेंगे स्टूडेंट, जिसका डिनोमिनेटर छोटा होगा वो फ्रैक्शन बड़ा हो जाएगा, इसमें उल्टा हो जाता है। उसमें क्या होता है, सीधा सीधा जो न्यूमरेटर बड़ा, डिनोमिनेटर जब सेम है तो वो फ्रैक्शन बड़ा, न्यूमरेटर बड़ा फ्रैक्शन बड़ा, न्यूमरेटर बड़ा फ्रैक्शन बड़ा। पर जब न्यूमरेटर सेम हो और डिनोमिनेटर डिफरेंट हो तो उल्टा हो जाता है, जिसका डिनोमिनेटर छोटा वो फ्रैक्शन बड़ा। ठीक है, जिसका डिनोमिनेटर छोटा वो फ्रैक्शन बड़ा, इसका सेवन एट से छोटा है तो ये फ्रैक्शन बड़ा हो जाएगा। अब नेक्स्ट आता है जब न्यूमरेटर भी डिफरेंट और डिनोमिनेटर भी डिफरेंट। तब उस केस में हम स्टूडेंट हम अंदाज़ा नहीं लगा पाते, तो हम पहले करते हैं, हम एलसीएम लेते हैं। फाइव और फिफ्टीन का एलसीएम लेंगे, इनको हम लाइक में कन्वर्ट करेंगे। फाइव और फिफ्टीन का एलसीएम आएगा स्टूडेंट फिफ्टीन, आप करके देखना। फिफ्टीन आया तो इसमें तो वन का मल्टीप्लाई करेंगे, ये एज it is रहेगा। इसमें हम करेंगे थ्री का मल्टीप्लाई, क्योंकि इसको भी फिफ्टीन बनाना है, तो ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ऊपर ये हो जाएगा नाइन बाई फिफ्टीन, ये रह जाएगा सेवन बाई फिफ्टीन। ये देखो मल्टीप्लाई करके थ्री से मल्टीप्लाई किया और इसको वन से किया, तो अब ये बन गया लाइक। अब देखो डिनोमिनेटर सेम है दोनों में, न्यूमरेटर अलग है, तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो फ्रैक्शन बड़ा, तो नाइन सेवन से बड़ा है तो ये फ्रैक्शन बड़ा हो जाएगा। ठीक है, अब ये एक क्रॉस प्रोडक्ट से भी हम इसको कर सकते हैं अनलाइक फ्रैक्शन को, जिसका क्रॉस प्रोडक्ट, अब आप इसमें भी तीन कंडीशन होती है, तो ये थोड़ा डिफरेंट तरीका है। आप, आप या तो इसको ध्यान रखो या उसको रखना, पर वो ज़्यादा इजी तरीका है तो हम उसी से चलेंगे। ठीक है, अब आता है ऑर्डरिंग फ्रैक्शन। अब हम इनको ऑर्डर में कैसे लगाते हैं, तो देखो इनको असेंडिंग ऑर्डर में लगाना अब आप सीख जाओगे। डिनोमिनेटर सबका सेम है, अब असेंडिंग ऑर्डर में बोला है तो जिसका न्यूमरेटर छोटा होगा वो छोटा होगा, जिसका डिनोमिनेटर ओ सॉरी जिसका न्यूमरेटर छोटा होगा वो छोटा, जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो हो जाएगा बड़ा। तो सबसे छोटा इनमें से कौन सा होगा, जिसका सबसे छोटा न्यूमरेटर, तो ये थ्री बाई इलेवन सबसे छोटा। फिर उसके बाद फाइव बाई इलेवन आएगा, फिर सेवन बाई इलेवन, फिर नाइन बाई इलेवन, फिर टेन बाई इलेवन, ऐसे ये चलेगा असेंडिंग ऑर्डर। ठीक है, अब इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है, तो अब देखो कुछ भी सेम नहीं है, तो पहले इन सबका हम निकालेंगे एलसीएम। एलसीएम क्या आया, थर्टी सिक्स। तो सबको पहले बनाएँगे लाइक फ्रैक्शन, फोर में नाइन का मल्टीप्लाई, इसमें भी नाइन का, इसमें थ्री का, इसमें भी सॉरी इसमें फोर का, इसमें भी फोर का। देखो इसमें थ्री, इसमें टू का, इसमें भी टू का, और इसमें थ्री का, इसमें भी थ्री का। अब ये सारे लाइक फ्रैक्शन जब बन जाएँगे उनके बाद हम डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो डिनोमिनेटर सबका सेम हो गया, जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो सबसे बड़ा, तो न्यूमरेटर सबसे बड़ा किसका है, इसका, तो ये आ जाएगा। फिर किसका है, फिर इसका, फिर ये आ जाएगा, फिर किसका है, इसका है, फिर इसका है, तो ये हो गया डिसेंडिंग ऑर्डर। अब हम इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा दिया, इसके बाद अब हम इसका इक्विवेलेंट लिखेंगे। ये किससे बना था, इलेवन बाय ट्वेल्व से, तो इलेवन बाय ट्वेल्व लिखा। ये किससे बना था, थ्री बाय फोर से, तो थ्री बाय फोर लिखा। ये किससे बना था, फाइव बाय नाइन से, तो फाइव बाय नाइन लिखा इसकी जगह। और ये किससे बना था, ये बना था सेवन बाय एटीन से, तो यहाँ पे लिख दिया सेवन बाय एटीन। अब आता है हमारी एक्सरसाइज, हम थोड़ा सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन देखेंगे।
अब स्टूडेंट कंपेयर करना है तो कौन सा बड़ा है? ये देखो, जब डिनोमिनेटर सेम है दोनों का तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा वो बड़ा तो ये इससे बड़ा है। अब इसमें देखो, ये इससे बड़ा है, ये वाला ग्रेटर है इससे। अब इसमें देखो कंपेयर the fraction अब इसमें क्या है? सेम नहीं है तो हम इसको लाइक फ्रैक्शन बनाएँगे पहले। तो थ्री से मल्टीप्लाई किया, इसको भी थ्री से किया तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व तो ये क्या आया? बराबर आया twelve by twenty one and twelve by twenty one तो क्या आ जाएगा? इक्वल टू नेक्स्ट देखो फिल इन द ब्लैंक्स इसमें देखो। अब देखो न्यूमरेटर सेम है डिनोमिनेटर डिफरेंट है। तो जिसका डिनोमिनेटर छोटा, वो बड़ा हो जाएगा। तो इसका डिनोमिनेटर छोटा है तो ये फ्रैक्शन बड़ा हो जाएगा। इसमें कुछ भी सेम नहीं है, इनका एलसीएम लेंगे हम। तो एट और नाइन का एलसीएम आएगा। एट नाइन का seventy two seventy two LCM आएगा तो ये नाइन से मल्टीप्लाई, ये एट से मल्टीप्लाई, ये भी एट से और ये नाइन से। तो नाइन थ्री था ट्वेंटी सेवन और फाइव एट ज़ा फोर्टी तो ये बड़ा हो जाएगा student forty by seventy two ये होगा twenty seven by seventy two ठीक है? अब इनको अरेंज करना है तो सबका एलसीएम लोगे आप, फिर लाइक फ्रैक्शन बनाओगे, फिर इसको असेंडिंग ऑर्डर में, ऐसे ही इसको करोगे, ठीक है? इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में करोगे, ओके। तो स्टूडेंट्स हमने क्या किया, इसका असेंडिंग ऑर्डर में करने के लिए एलसीएम लेंगे, सेवन नाइन सिक्सटी थ्री और ट्वेंटी वन। मैंने क्या किया, सेवन नाइन सिक्सटी थ्री और ट्वेंटी वन का एलसीएम लिया। क्या करेंगे हम सबसे पहले, seven nine sixty three twenty one, seven one the seven, nine as it is, seven nine the sixty three और सेवन थ्री the twenty one, three one the three three the nine, three three the nine, three one the, और ये थ्री वन the three one the three one the three one the, seven three the. अब एलसीएम में लिखेंगे सेवन थ्री the twenty one, twenty one into three sixty three, ठीक है। अब ये हो गया एलसीएम आ गया। अब एलसीएम के बाद सबको हम इक्विवेलेंट बनाएँगे, तो इसको 63 बनाने के लिए कर करेंगे सेवन नाइन का, इसमें भी नाइन का मल्टीप्लाई, तो ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, थ्री बाय सेवन में हम क्या करेंगे, three by seven into nine by nine, तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और ये हो जाएगा सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री। नेक्स्ट वाले को देखो फाइव नाइन ज़ा, तो five by nine into seven by seven, तो ये हो जाएगा thirty five by sixty three. Next as it is is thirty four by sixty three, इसमें वन का ही मल्टीप्लाई करेंगे, कोई ज़रूरत नहीं है करने की। फिर आता है ट्वेल्व बाय ट्वेंटी वन, तो twelve by twenty one, twenty one three था ट्वेल्व थ्री था, तो जो हो जाएगा thirty six by sixty three.
अब हम इसे करेंगे, अब अरेंज करेंगे असेंडिंग में। सबसे छोटा कौन सा है? ये वाला, तो twenty seven by sixty three. उससे बड़ा क्या है? Thirty four by sixty three. उससे बड़ा क्या है? Thirty five by sixty three. उससे बड़ा है thirty six by sixty three. अब ट्वेंटी सेवन किससे बना था ये? थ्री बाय सेवन से। Next as it is thirty four by sixty three. Next किससे बना है? फाइव बाय नाइन से। और नेक्स्ट किससे बना है? ट्वेल्व बाय ट्वेंटी वन से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम फटाफट। ये फोर्थ नहीं, ये फोर्थ क्वेश्चन था स्टूडेंट्स। अब हम करेंगे सिक्स्थ। फिफ्थ आपको खुद करना है। सिक्स्थ क्वेश्चन पे आ जाओ। सिक्स्थ क्वेश्चन में बोला है Kiran reads thirty five pages of a book containing hundred pages. तो किरण ने कितना रीड किया? किरण रीड्स, किरण ने रीड्स करे हैं थर्टी फाइव पेजेस। तो हम लिखेंगे students thirty five pages upon total कितने में से? हंड्रेड में से। तो हम फ्रैक्शन में बताएँगे कितना रीड किया। और रितु ने रीड किया थ्री फिफ्थ, तो रितु ने रीड किया थ्री फिफ्थ। ठीक है, अब हम बताएँगे किसने ज्यादा किया और किसने लेस। तो देखो ये जा रहा है फाइव सेवन दा फाइव ट्वेंटी दा। ठीक है, अब हम देखेंगे ये तो हो गया और नहीं कट रहा, तो हम देखेंगे किरण ने रीड ज़्यादा किया कि रितु ने। अब ये दोनों अनलाइक में है तो हम इसे बनाएँगे स्टूडेंट लाइक। एलसीएम लेंगे सबसे पहले स्टूडेंट्स। अब हम क्या करेंगे, किरण का रीड आ गया हमारे पास सेवन बाय ट्वेंटी, इसका आ गया थ्री बाय फाइव। पहले हम बनाएँगे लाइक फ्रैक्शन। लाइक फ्रैक्शन बनाएँगे कैसे, इन दोनों का एलसीएम ऑफ फाइव और ट्वेंटी का एलसीएम लेंगे तो फाइव वन दा फाइव फोर दा और ये फोर वन दा एज it is. तो एलसीएम आ गया स्टूडेंट्स हमारे पास फाइव फोर दा ट्वेंटी। तो एलसीएम लिया। अब अब क्या करेंगे, इसको हमें ये ऑलरेडी ट्वेंटी के फॉर्म में, इसको ट्वेंटी के फॉर्म में बनाना है, तो फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर नीचे। तो ये क्या आ जाएगा स्टूडेंट, फाइव फोर दा ट्वेंटी, थ्री फोर दा ट्वेल्व। अब रितु ने रीड किया ट्वेल्व बाय ट्वेंटी और किरण ने रीड किया सेवन बाय ट्वेंटी। अब डिनोमिनेटर दोनों का सेम है। अब न्यूमरेटर जिसका ज़्यादा उसने ज़्यादा रीड किया, तो रितु का न्यूमरेटर ज़्यादा है, ट्वेल्व सेवन से ज़्यादा है, तो रितु ने तो ज़्यादा रीड किया। Ritu reads has read more than Kiran. Ritu has read more than Kiran. अब स्टूडेंट्स क्वेश्चन में पूछा है Who read less तो आप उल्टा भी लिख देना, Kiran has read less than Ritu. अब इसमें हम देखेंगे रितु ने कितना ज़्यादा पढ़ा है। तो रितु ने हम उल्टा मैं बता रहा हूँ twelve by twenty minus seven by twenty तो ये किया तो ये आया फाइव बाय ट्वेंटी इसको हम डिवाइड भी कर सकते हैं वन बाय फोर। तो रितु ने किरण से वन फोर्थ ज़्यादा पढ़ा है या फिर किरण ने रितु से वन बाय फोर्थ कम पढ़ा है, ऐसे भी हम बोल सकते हैं। सो यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज सेवन पॉइंट फोर ख़त्म होती है। Thank you all.